भाई टाइम बदला, मूवीज बदली और अब पब्लिक का टेस्ट बदल चुका है। पिक्चर चलती वही है जिसका हाइप बनता है, वरना कंटेंट तो ओटीटी पे भी मिलता है। Bade Miyan Chote Miyan जब फिल्म का अनाउंसमेंट हुआ था पूरे दो साल पहले, Akshay Kumar, tiger shroff लोग कास्ट देखकर ही पागल हो गए थे। वॉर को कोई कैसे भूल सकता है, वो भी दो बड़े स्टार्स की एक्शन फिल्म थी जिसने पहले ही दिन सिर्फ हिंदी लैंग्वेज में इंडिया के अंदर हाफ सेंचुरी मारी थी, पचास करोड़ कलेक्शन। लेकिन अब दो हज़ार बाईस नहीं दो हज़ार चौबीस चल रहा है, ना तो Akshay Kumar वही पुराने हैं और ना ही Tiger के लोग उतने दीवाने हैं। रिजल्ट पिक्चर रिस्की है बॉस। ऊपर से सुभान अल्लाह माशा अल्लाह पिक्चर से जो गाने आ रहे हैं एक के बाद एक, वो तो जो दस परसेंट हाइप बचा भी है ना फिल्म का, उसको भी जीरो करने पे तुले हैं। गलती किसी एक इंसान की है ऐसा बोलना खुद में एक गलती है, लेकिन सबसे बड़ा रीजन इस फिल्म को जो बुरी तरह बर्बाद कर सकता है वो खुद इस फिल्म का सब्जेक्ट है। एक्शन मूवीज बॉस बाढ़ सी आ गई है बॉलीवुड में दे दनादन लात घुसे वाली फिल्मों की। कल योद्धा आएगी, देखना उसके साथ क्या होता है। अगर एक्शन बनाना ही है ना तो एनिमल के जैसा बनाओ सर, एक ड्रामा वाली कहानी चाहिए जो सिर्फ एक्शन के बारे में नहीं है, एक्शन उसका छोटा सा पार्ट होना चाहिए। कुछ ऐसा ही सेम टू सेम एक्सपेक्टेशंस लोग Bade Miyan Chote Miyan से लगा रहे थे, क्योंकि जो ओरिजिनल फिल्म थी वो क्लासिक है, comedy suspense thrill combo. But जब से ये गाने आना शुरू हुए हैं Akshay Kumar वाली फिल्म के, उसके बाद से लोगों ने कॉमेडी, कहानी और ड्रामा तीनों की उम्मीद छोड़ दी है। बचता है एक्शन, उसके बारे में सरप्राइजिंगली फिल्म के मेकर्स ज्यादा कुछ रिवील नहीं करना चाहते, teaser में भी बस सैंपल दिखा के काम चलाया। लेकिन ये जितना बुरा भला हम लोग इस फिल्म के बारे में बोल रहे हैं वो सब कुछ सिर्फ तीन मिनट में फुल स्टॉप हो सकता है अगर फिल्म का trailer जबरदस्त निकल जाए। जी हाँ, डेट रिवील हो गई है, Bade Miyan Chote Miyan का trailer इसी महीने छब्बीस मार्च को रिलीज होगा विद धूमधाम। और शायद ये बोलने की जरूरत है नहीं कि फिल्म का trailer कितना इंपॉर्टेंट है इसके पूरे भविष्य के लिए। दो बड़े एक्टर्स का करियर डिपेंड करता है इस पे। सच बोलूं तो trailer से काम नहीं चलेगा, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाना पड़ेगा जिसको देखते ही दिमाग में ऐसा धमाका हो जाए लोग बाकी सब कुछ भूल जाएं। भाई no doubt Akshay Kumar in action अवतार, इससे बढ़िया कोई दूसरा कॉम्बिनेशन हो नहीं सकता। कितने एक्टर्स में हिम्मत है ऐसे स्टंट्स खुद करने की। और tiger shroff एक एक्टर से डेफिनेटली कई गुना बेहतर एक्शन हीरो बन सकते हैं। डायलॉग से नहीं बोलना है, सिर्फ हाथ पैर से समझाना है। प्लस इन दोनों के अलावा एक जो तीसरा नाम है जिससे सबसे ज्यादा उम्मीद लगा रखी है इन दोनों एक्टर्स के फैंस ने, वो हैं अली अब्बास जफर, Bade Miyan Chote Miyan के डायरेक्टर, जिन पे प्रेशर है इस फिल्म को अपने करियर की सबसे बड़ी फिल्म बना के रिलीज करने का। कोई शक वाली बात नहीं है यार, जो बंदा गुंडे, सुल्तान और टाइगर जिंदा है जैसा सिनेमैटिक एक्सपीरियंस डिलीवर कर चुका है, उसके अंदर वाकई ऐसी शक्तियां मौजूद हैं जो सिर्फ दो घंटे की फिल्म में Akshay और Tiger दोनों के साथ कुछ ऐसा करेगा लोग पागल होकर बाहर निकलेंगे। लेकिन एक परसेंट भी चूकने का मौका नहीं मिलेगा क्योंकि shaitaan ajay devgn है रेडी। एक छोटी सी गलती और मैदान पर सीधा गोल पड़ेगा, Tiger Akshay फिनिश। तो अब मुद्दे की बात, Bade Miyan Chote Miyan का trailer कैसा होना चाहिए पहले मैं बता रही हूँ, उसके बाद आपसे पूछूंगी। नंबर वन, प्लीज कुछ भी करना लेकिन फिल्म की कहानी trailer में हंड्रेड परसेंट रिवील गलती से भी मत करना, थिएटर जाने की कुछ तो वजह होनी चाहिए ना। दूसरी बात, डायलॉग बाजी जरूरत से ज्यादा नहीं, डायलॉग्स ना हो तो और बढ़िया, टोटल एक्शन trailer बना दो। और हाँ, जबरदस्त बैकग्राउंड म्यूजिक डालना मत भूलना।
और तीसरी सबसे ज़रूरी चीज़, गाना बजाना, प्यार में पड़ जाना, इन सबको trailer से बिल्कुल आउट रखना। केमिस्ट्री इस बार Tiger Akshay के बीच में होनी चाहिए। प्लस एक पर्सनल रिक्वेस्ट है, वो पुरानी bade miyan chote miyan, उसका कुछ तो रेफरेंस होना चाहिए जो पुरानी यादों को बाहर निकाले, नई फिल्म से कनेक्ट करे। अब कोई गोल घुमा के टाइम पास नहीं, सीधा आपसे पूछूंगी, कोई स्कोप बचा है इस फिल्म के लिए? जितना बजट है फिल्म उतना कमाल करेगी? trailer में वो कौन सी चीज़ है जो आपके हिसाब से ज़रूर होनी चाहिए और एक वो जो बिल्कुल नहीं होनी चाहिए? दोनों का जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में फटाफट आ जाइए। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.